आपके बच्पन से लेकर आज तक आपके मन की जैसी भी हालत रही है जरूरी नहीं है कि आपके मन की हालत हमेशा वैसी ही रहे कुछ ऐसा ढूंडिए जिसके लिए आप में जुनून हो आपको कुछ तीवता बढ़ानी है ध्यान अपने आप लगेगा सबसे आसान काम है अपने मन के ढाचे को बदलना देखें अगर बात शरीर और मन की हो तो दो इंसानों के शमता कभी भी एक जैसी नहीं होती शारिरिक की आमान सिक रूप से एक इंसान जो कर सकता है दूसरा वो नहीं कर सकता वो कई तरीकों से अलग होते है अक्सर नाम दे दिया जाता है मुझ में ध्यान की कमी है मैं ADD, ABC, XYZ हूँ कितनी सारी चीज़ें बात तो ये है कि खुद को बहतरीन कैसे बनाया जाए, है ना? आप ध्यान नहीं दे पाते पर मुझे एक अलग ही समस्या थी मैं बहुत जादा ध्यान देता था अगर मैं यहाँ ध्यान देता तो अपना ध्यान वहाँ नहीं दे पाता था मैं बस इसे घंटों तक देखता रहता था लोग उन्हों सचा ये भी एक समस्या है लोगों को ये एक समस्या लगी वो बस एक ही चीज़ को देखता रहता है मुझे वोस्तिती आज भी याद है वो कितनी आजीब थी आप जानते हैं मेरे पिता ने पूरे जीवन जबर्दस्त पढ़ाई की पर दुर्भा किसे उन्होंने मेरे जैसा बेटा पैदा किया जैसे पढ़ाई की कोई चुनता ही नहीं थी किसी भी तरा की तो उन्हें डिसिप्लिन बहुत पसंद था और हर शाम साथ से नौ तक हर रोज हम चारो भाई और बेनों को पढ़ना होता था स्कूल की किताब मैं एक किताब उठा था मेरे लिए हर किताब एक सी होती थी फिर मैं उसे खोलता था चाहे पेज कोई भी हो मैं बस खोलता था और मुझे पेज पर कुछ छोटे धब्बे कागस पर कुछ दोश मिलते थे मैं बस उन्हें देखता था बस बात खत्म ये मेरा ध्यान ऐसे खीचते थे कि मैं दो घंटे उन्हीं को देखता रहता था मैं कुछ नहीं पढ़ता था पर मैं ऊपर या यहाँ वाहाँ नहीं देखता था क्योंकि मेरा ध्यान वहीं होता था दो घंटे मैं बस उसी को देखता था क्योंकि एक धब्बे में इतना कुछ है ना उस एक कण में पूरी दुनिया है लोग पूरा जीवन अनू या परमानू को देखते हुए बिता चुके हैं ना धब्बा तो परमानू से बहुत बड़ा होता है पर लोगों को यह पागलपन लगा क्योंकि मेरा ध्यान बहुत ज़्यादा था तो खुद को नएने नाम मत दीजे कौन तह करेगा कि आपमें अटेंशन की कमी है कैसा कोई स्टैंडर है कि कितना ध्यान देना चाहिए या आपको कितना ध्यान मिलना चाहिए ऐसा कोई स्टैंडर कहीं नहीं है ना आप खुद बना रहे हैं समस्या ये है कि बच्पन से ही बच्चों पे ठपा लगा दिया जाता है और उन्हें जीवन भर उसी लेबल के साथ पहचाना जाता है पांच की उमर में आपकी ध्यान का स्तर या छे की उमर में पंद्रा साथ या बीस की उमर में आपकी ध्यान का स्तर बिल्कुल अलग हो सकता है, है ना? क्या कई लोगों का ये स्तर बहतर नहीं हो गया है? है ना? स्कूल के पहले दिन आपको कुछ समझ में नहीं आया, बाद में आ गया या शायद पहले दिन आपको लगा कि आपको सब समझ में आ गया पर साल भर आपने कुछ नहीं किया हाँ या ना आप एक जवान आदमी है क्या पडोस में लड़किया हैं? मैं mechanical engineer हूँ तो नहीं वो ठीक है मैं mechanical engineer हूँ क्या पडोस में लड़कियां हैं मैंने पुछा नहीं आम तोर पर engineer ऐसे महलों में रहते हैं जहां लड़कियां कम होती हैं इसलिए वो किसी वज़ा से दूर चली गई होंगो यह कहां से आया मेकेनिकल इंजीनियर मिशीन आपके सिर में है तो आप यूँआ है अब आप किसी की तरफ खिचते है ध्यान देना ज़रूरी नहीं है, है न? अलो? ध्यान नहीं देना पड़ता है वे खुद समाज आते हैं तो यह बस रुची की बात है अगर किसी चीज में आपकी गहरी रुची है तो ध्यान लगेगा यह क्यों नहीं लगेगा पर फिलहाल किसी चीज में आपकी रुची नहीं जगी है पता नहीं आप लंदन में कौन सी मशीन संबाल रहे हैं? सुनाया कि घड़ी रुख गई है तो अगर कोई चीज आपको बहुत आकर्शित करे तो ध्यान क्यों नहीं लगेगा? ध्यान लगेगा क्या वैसा लगेगा जैसा दूसरों का लगता है? शायद नहीं स्कूल में जो होता था उस पर मेरा कोई ध्यान नहीं लगा क्योंकि मुझे वो दिल्चस्प नहीं लगता था पर मेरा ध्यान बाकी सभी चीज़ों पर लगता था तो मतलब ये है कि मुझे ध्यान की कमी थी? नहीं, वो ब्लाक बोर्ड पर जो लिखते थे मुझे उसमें दिल्चस्प नहीं थी बस तो अभी दुर्भाग यसे परोस की सभी लड़कियां दूर चली गई हैं तो आप में ध्यान की कमी है कुछ ऐसा ढूंड़िये जिसके लिए आप में जुनून हो, ध्यान लगेगा क्यों नहीं लगेगा? जरुरी नहीं है कि मेरी कही हुई चीज़ पर कोई भी चीज मैंने लड़कियों का उधारा निस्त ले लिया क्योंकि एक केमिकल सपोर्ट होता है आपकी केमिस्ट्री आपका ध्यान लगवा देती है वरना ध्यान लगाने के लिए थोड़ी ज़ादा कोशिश जरूरी है आपको थोड़ा जुनून रखना होगा ताकि आपको कोई चीज जरूरी लगे जो आपके लिए जरूरी हो अगर ये समझ में आ गया तो ध्यान अपने आप लगेगा मुझे पता है कि लोग कुछ और कहेंगे पर मैं कह रहा हूँ कि बच्पन से लेकर अब तक आपके मन की जैसी भी हालत रही है जरूरी नहीं है कि आपके मन की हालत हमेशा वैसी ही रहे सबसे आसान काम है अपने मन का धाचा बदलना अपने शरीर का धाचा बदलना बहुत मुश्किल है अपने मन का धाचा बदलना सबसे आसान काम है क्योंकि यही सबसे लचिली चीज है पर आपने अब उसे ही ठोस बना लिया है अपने सिर का आप क्या काम लेना चाहते हैं? बस हेड़ बटिंग। मैं पूछ रहा हूँ आपको इसे जितना हो सके लचीला रखना चाहिए है ना? हलो? अब आपने इसे एक कॉंक्रीट ब्लॉक जैसा ठोस बना लिया है आपका इरादा क्या है? मुझे लगता है तभी इतने सारे लोग फुटबॉल देखते हैं बस यही चीज़ आपको पसंद है अगर अच्छे से करें तो ये भी ठीक है पर सेर का इस्तेमाल कई तरीकों से हो सकता है और बहुत से काम आप तभी कर सकते हैं जब आप इसे बिल्कुल तरल और लचीला रखें वरना ठोस कॉंक्रीट के ब्लॉक से कुछ ही चीज़े हो पाएंगे तो इससे फर्क नहीं पड़ता कि वो चाहे आपको जो भी नाम दे अगर आप चाहें आप अपने मन का धाचा बदल सकते हैं कर सकते हैं